आप जब भी एक computer, laptop या अपना कोई भी desktop PC on करते हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि start करते वक्त आपको एक username देखने को मिलता है क्या आपको पता है कि उस username को कैसे set या फिर change कर सकते हैं अगर नहीं पता तो इस video को end तक देखिए क्योंकि इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपने computer का अपने laptop का username जो है वो चेंज कर सकते हैं So Hello, Namaskar और आप देख रहे हैं The PC Learners So हम आ चुके हैं अपने computer screen पर अगर अभी मैं login करूँ या अभी मैं अपना PC स्टार्ट करूँ तो मैं को कुछ अपना username ऐसा देखने को मिलेगा So जैसा कि आपने देखा कि अभी जो username है वो है रितिक So Ritik के नाम से जो है वो आपको देखने को मिल रहा है या आपके desktop पर आपके laptop पर जोबी आपको नाम देखने को मिल रहा है वो आपको मिलेगा So अब हम देखते हैं कि इसे आप change कैसे कर सकते हैं So जब आप यहाँ पर अगर आप इंडो 10 यूज कर रहे हैं तो, आप स्टार्टिंग गए, अगर यहां पे चेक करेंगे, तो आपको देखने को मिलेगा, यहां पर भी यूजर नेम जो है वह रिद्धि है तो, यहां से भी आप देख सकते हैं कि आपका यूजर नेम क्या है तो अब आपको क्या करना है, आपको Ctrl Panel पे आना है control panel पे आने के बाद आपको इहां पे option दिखेगा user account का और उसके नीचे ही आपको option दिखेगा change account type लेकिन अगर आपका control panel जो है वो ऐसा menu नहीं दिखा रहा तो आप यहां पे category पे आके इसको category कर सकते हैं view by पे आप इसे category कर सकते हैं साथ आपका control panel कुछ ऐसा दिखता हो या फिर आपका control panel साथ कुछ आशा दिखता हो तो आप यहां पे इसको view by पे आके category कर लें उसके बाद user account पे आपको आना है change account type पे वहां पर आने के बाद आपको ऐसा कुछ interface एक ऐसा menu देखने को मिलेगा अग तो जिसका भी आपको name change करना है उस पर आपको click कर लेना है और यहां पर आपको multiple options दिख जाएंगे जैसे manage another account, change the account type, create a password और यहीं पर आपको मिलेगा change the account name तो इस पर आपको click कर लेना है अगर आपका कोई password है तो वह आपसे password के लिए पूछेगा और यहां पर आपको आप जो है name जो भी आप डाला चाते है वो आपको डाल देना है जैसे यहां पर मैंने channel के नाम डाल दिया है the PC Lenders और यहां पर आपको कर देना है change name तो अब आप देखेंगे कि यहां पर जो है वो नाम change हो गया है एक बार हम start menu पर जाके भी यहां पर चेक कर लेते हैं अभी यहा कर दो तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब जो यूजर नेम है वो आ रहा है दपीसी लर्नर्स जो की पहले रिद्दिक था तो अब जो है वो यूजर नेम चेंज हो गया है अब एक बर फिर आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और अगर अब यहां पर स्टार्ट पर जाकर यूजर नेम चेक करेंगे तो दपीसी लर्नर्स है तो ऐसे ही जो है आप अपना यूजर नेम जो है कंप्यूटर का वो चींज कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छे इस्टाग्राम पर भी वहां पर जो है हम वीडियो से रिलेटिड कंप्यूटर से रिलेटिड अप्टेश तो है वो डालते रहते हैं तिलाल आज के लिए इस वीडियो में बस इतना है